मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम मानसून प्रक्रिया के बारे में पढ़ने वाले हैं। मानसून कहाँ से आता है, कैसे आता है और कहाँ कहाँ वो बारिश करता है। तो प्रैक्टिकली तो हमने इस चीज़ को देखा ही देखा है। हम जानते हैं कि जनरली एक सिस्टम जो नेचुरल सिस्टम है कि हर साल हम देखते हैं कि जून में हमारे यहाँ जून लास्ट में जुलाई में बारिश स्टार्ट हो जाती है। तो वो एक सिस्टम जो नेचुरल तरीके से बना हुआ है, कैसे वो कंटिन्यू काम कर रहा है, तो वो मानसून प्रारंभ कैसे होता है, मानसून कहाँ कहाँ बारिश करेगा, कैसे करेगा, यहाँ हम इसकी बात बाद में करेंगे। सबसे पहली बात वो कंडीशन कौन कौन सी है जिनकी वजह से मानसून की उत्पत्ति होती है या मानसून जो है भारत की ओर आगे बढ़ने लगता है। तो उसके लिए कुछ पॉइंट हैं वो आपको क्लियर समझने होंगे। तो यहाँ हम सबसे पहले बात करें कि अगर ग्लोब को हम यहाँ पर देखें और ग्लोब में जो इक्वेटर आप देखते हो जीरो डिग्री भूमध्य रेखा जिसे आप कहते हैं, तो जीरो डिग्री जो भूमध्य रेखा है ये यहाँ एक फेर जो फेरल नाम के भूगोलवेत्ता हैं उनके नियम के अनुसार जैसे ही ये हवाएं दक्षिण गोलार्ध में ये जो हवाएं हैं जिनका डायरेक्शन क्या है, तो आप देख सकते हैं कि नीचे साउथ है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। तो अगर इनकी हम दिशा देखें तो क्या है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये ईस्ट और ये साउथ, तो मतलब दक्षिणी पूर्वी हवाएं जैसे ही ये भूमध्य रेखा को पार करती हैं तो भूमध्य रेखा को पार करने के बाद ही फेरल के नियम के अनुसार अपने दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं। मतलब ये जो हवाएं हैं वो यहाँ से इस तरीके से मुड़ जाती हैं। तो यहाँ जो कर्क रेखा है ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जिसके जो भारत के मध्य से गुजरती है यहाँ पर, तो जैसे ही ये इस भूमध्य रेखा को पार करती हैं अपने दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं और भारत की ओर अग्रसर हो जाती हैं। तो अग्रसर होने के बाद कैसे ये मानसून की उत्पत्ति करती हैं, कैसे ये आगे बढ़ती हैं, यहाँ इस पॉइंट को समझें, क्योंकि इन्हीं क्योंकि इनका डायरेक्शन अब क्या हो गया है, अभी तो दक्षिण पूर्वी था लेकिन अब इनका डायरेक्शन क्या हो गया है, दक्षिण पश्चिमी। देखिए ये दक्षिण और ये पश्चिम जो हम दिशा की बात कर रहे हैं, तो इनका डायरेक्शन जो है वो दक्षिण पश्चिमी हो चुका है। डायरेक्शन वाला टॉपिक हमने पहले पढ़ लिया था, आप लोग समझते होंगे डायरेक्शन जो मैं कंप्लीट बता रहा हूँ आपको, ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ और ये साउथ, और इनके बीच में ये नॉर्थ ईस्ट, ये साउथ ईस्ट, ये साउथ वेस्ट और ये नॉर्थ वेस्ट, मतलब उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, ये उत्तर पूर्व, ये दक्षिण पूर्व, ये दक्षिण पश्चिम और ये उत्तर पश्चिम। तो ये डायरेक्शन हमको याद रहना चाहिए क्योंकि हम यहाँ डायरेक्शन की बात कर रहे हैं। तो जैसे ही ये हवाएं भूमध्य रेखा को पार करती हैं अपने दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं। अब जैसे ही ये दाहिनी ओर ये हवाएं जो है वो दाहिनी ओर ये हवाएं जैसे ही मुड़ती हैं तो देखिए इसके बाद क्या होता है, जैसे ही हवाएं दाहिनी ओर मुड़ती हैं तो मुड़ने के बाद ये ये कहाँ पहुंची हैं, भारत के इस वाले भाग के पास, क्योंकि भूमध्य रेखा इसके नीचे है और इसी से आगे चली थी और ये दाहिनी ओर मुड़ गई। अब यहाँ पर ये मानसून की उत्पत्ति जो हवाएं यहाँ पहुंची वो कैसे आई, तो उन पॉइंट को समझने के लिए कौन-कौन से पॉइंट है वो, एक तो है टेम्परेचर, एक तो कौन सा है टेम्परेचर, और दूसरा है एयर प्रेशर, ठीक है, वायु दाब जिसे हम कहते हैं। एयर प्रेशर मतलब वायु दाब और टेम्परेचर मतलब ये तापमान। तो इनमें क्या है, अपोजिट रिलेशनशिप है। जैसे बीजेपी कांग्रेस आप इसको मान सकते हो कि एक दूसरे के विपरीत चलते हैं। जैसे ही टेम्परेचर डाउन आता है तो एयर प्रेशर हाई हो जाता है, और जैसे ही एयर प्रेशर हाई आता है तो टेम्परेचर डाउन हो जाता है। ये इनके बीच का रिलेशनशिप है। अब इस रिलेशनशिप के अकॉर्डिंग ही टेम्परेचर और एयर प्रेशर के रिकॉर्ड अकॉर्डिंग ही यहाँ पर जो है ये हवाएं आगे बढ़ती हैं। कैसे बढ़ती हैं तो उसको समझने के लिए जल और स्थल का स्वभाव, किसका, जल का और स्थल का स्वभाव, जो ठंडे और गर्म होने की इनकी स्थिति है वो दोनों की अलग-अलग है। जलीय भाग में तो क्या होता है, जैसे ही जलीय भाग जो है सूर्य की किरणें जब पड़ती हैं तो जल भाग तो देर से गर्म और देर से ठंडा होता है, जबकि जो स्थल भाग है वो जल्दी गर्म और जल्दी ठंडा हो जाता है। ध्यान से सुने मेरी बात, ये सारे पॉइंट, ये बेसिक टॉपिक हमको ध्यान रखना है, तभी हम समझ पाएंगे कि मानसून कहाँ से चला और कैसे पहुंचा। तो मैं बोल रहा हूं कि टेम्परेचर और एयर प्रेशर में अपोजिट रिलेशनशिप है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारा एयर प्रेशर है वो बनता कैसे है, तो उसका सबसे बड़ा रीजन ये है जल और स्थल। यहाँ अगर जल और स्थल की बात करें देखिए तो जल और स्थल, जल क्या है, ये तो देर से गर्म और देर से ठंडा होगा, जबकि स्थल भाग जल्दी गर्म और जल्दी ठंडा होगा। इसको प्रैक्टिकली अगर आपको समझना है तो आप इसका एक एग्जाम्पल जनरली इस टाइम गर्मियों में आप कर सकते हैं। एक पानी की बाल्टी बाहर रखें भरकर और एक रेत की बाल्टी, बजरी जो होती है उसको भरकर आप बाहर रख दें, तो आप देखेंगे कि पानी की बाल्टी में जो पानी था उसको गर्म होने में समय लगेगा, लेकिन जो धरातलीय भाग था वो जो बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा, या रेतीला जो भाग था बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा। ऐसे ही जब वो रात का वक्त होगा तो रेतीला भाग तो शाम को ही ठंडा हो जाएगा, लेकिन पानी देर तक गर्म रहेगा। तो ये जलीय भाग का स्वभाव है कि देर से गर्म और देर से ठंडा होता है, जबकि स्थल भाग जल्दी गर्म और जल्दी ठंडा होता है। तो अब आप कहेंगे कि सर इसका एयर प्रेशर पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो मैंने आपको क्या बोला, जहां टेम्परेचर ज़्यादा है वहां एयर प्रेशर क्या होगा, लो होगा। तो यहाँ पर ऐसा ही, ऐसी ही स्थिति इन क्षेत्रों में बनती है। देखिए हम भारत के मैप को एक बार यहाँ समझें कैसे बनती है वो स्थिति।
यहाँ देखें आप इसको, देखिए ये जो भारत का मैप है, अगर भारत के मैप की स्थिति में हम देखें कि कहाँ एयर प्रेशर हाई और लो होता है तो उसको हम यहाँ पर समझेंगे और तभी आपको ये समझ में आएगा कि कैसे मानसून आगे बढ़ता है। देखिए ये Rajasthan का जो भाग है तो ये यहाँ पर थार का मरुस्थल है। यहाँ पर जो है ये क्या है, थार का मरुस्थल। ये वाला जो भाग है ये ये थार का मरुस्थल है। और इस थार के मरुस्थल में क्या होता है, टेम्परेचर जो है हाई रहता है। अभी गर्मी के समय में यहाँ पर टेम्परेचर हाई है, लू चल रही है और वो हम तक भी पहुंच रही है। तो ये जो टेम्परेचर हाई है, यहाँ पर टेम्परेचर कैसा है, हाई है, और उसकी वजह से एयर प्रेशर यहाँ पर अब कैसा होगा, लो होगा, क्योंकि अपोजिट रिलेशनशिप है। और जबकि जो जलीय भाग है, ये भूमध्य रेखा के ऊपर वाला ये जो भाग है, इस जलीय भाग को गर्म होने में समय लगेगा। इसका मतलब यहाँ पर टेम्परेचर कैसा होगा, लो होगा। और टेम्परेचर लो होने की वजह से जो है, देखिए यहाँ पर टेम्परेचर यहाँ पर लो होने की वजह से वायुदाब, एयर प्रेशर जो है वो कैसा हो जाएगा, उच्च हो जाएगा, हाई हो जाएगा। और यहाँ एयर प्रेशर कैसा हो गया, लो, क्योंकि टेम्परेचर तो है हाई और एयर प्रेशर यहाँ पर जो है ये एयर प्रेशर आ जाएगा लो। तो हवाएं जो हैं वो उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर जाती हैं। कहाँ से कहाँ जाती हैं हवाएं? हाँ बिल्कुल, उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर, जहां भी हाई प्रेशर होगा वहां से लो प्रेशर की ओर हवाएं जाएंगी। तो यहां एयर प्रेशर कैसा है, हाई है क्योंकि टेम्परेचर कम है, और यहाँ एयर प्रेशर कैसा है, यहाँ पर एयर प्रेशर लो क्योंकि टेम्परेचर डाउन है। तो यहाँ जो है हवाएं अब एयर प्रेशर से के आधार पर चलने वाली। तो ग्रीष्म ऋतु में क्या होता है, अभी जो समय है यहाँ पर क्या होगा, सागरीय जो भाग है, ये जो सागरीय भाग है, इन सागरीय भागों को, ये पूरे सागरीय भाग है, बंगाल की खाड़ी है, ये अरब सागर वाला जो क्षेत्र है, यहाँ देखिए ये अरब सागर वाला जो क्षेत्र है, इस अरब सागर वाले क्षेत्र को हम जब देखेंगे तो ये वाला अरब सागर वाला क्षेत्र है ये। तो जलीय भाग क्या है, देर से गर्म होगा, और देर से गर्म होने की वजह से टेम्परेचर तो डाउन आ जाएगा और एयर प्रेशर जो है यहाँ पर, यहाँ पर एयर प्रेशर हो जाएगा हाई। और यहाँ क्या होगा, यहाँ ये स्थल भाग जल्दी गर्म हो रहा है जिसकी वजह से यहाँ पर एयर प्रेशर आ जाएगा लो, ये एयर प्रेशर हो जाएगा लो हो जाएगा यहाँ पर। अब एयर प्रेशर लो होने की वजह से क्या होगा, हाई से हवाएं कहाँ जाने वाली हैं, निम्न की ओर जाने वाली, मतलब हाई से लो की ओर जाने वाली, उच्च से निम्न की ओर जाने वाली है। और इसीलिए ये जो आप भाग देख रहे हैं जहां से हवाएं चलती हैं, तो अब यहाँ इसको हम यहाँ देखेंगे, यहाँ समझे ये भारत का दक्षिणी भाग, ये भूमध्य रेखा, ये हवाएं दक्षिण पूर्वी चली, फेरल के नियम के अनुसार इनकी दिशाएं बदली, अपने दाहिनी ओर मुड़ी, और मुड़ने के बाद ये कहाँ जा रही हैं, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जा रही हैं। और उससे क्या होगा, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जाने के साथ ये सागरीय भागों से अपने साथ नमी भी ग्रहण कर लेगी, जिनसे बादलों का निर्माण होगा, और उसे ही हम क्या कहेंगे, मानसून। और उस मानसून को हम कहते हैं दक्षिण पश्चिमी मानसून। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये भारत का दक्षिणी भाग और ये भारत का पश्चिमी भाग। किस दिशा, किस डायरेक्शन में ये एरो आ रहा है? दक्षिण पश्चिम में। तो जो हमारा मानसून है वो दक्षिण पश्चिमी दिशा से एंटर होता है, इसीलिए हम उस मानसून को दक्षिण पश्चिमी मानसून कहते हैं। अब देखिए यहाँ हम इस मानसून को समझेंगे, दक्षिण पश्चिमी मानसून कहते हैं तो जैसे ही दक्षिण पश्चिमी मानसून यहाँ पहुँचता है तो अब यहाँ तक पहुँचने की जो प्रोसेसिंग थी, वहाँ से जो मानसून की उत्पत्ति हुई थी उसमें कौन-कौन से बिंदु थे? तापमान, वायुदाब और जल और स्थल के गर्म होने का स्वभाव, क्योंकि जल देर से गर्म देर से ठंडा हो रहा था, स्थल भाग जल्दी गर्म जल्दी ठंडा हो रहा था, जिसकी वजह से low high pressure and high high air pressure है वो अलग-अलग स्थान पर बन रहे थे। जो उच्च वायुदाब था, हाई जो एयर प्रेशर था वो तो बन रहा था जलीय भाग में, और जो लो एयर प्रेशर था वो बन रहा था थार के मरुस्थल में। तो इसीलिए हाई एयर प्रेशर से हवाएँ जाने वाली थी कहाँ पर? थार के मरुस्थल की ओर। तो मानसून अब हमारी ओर बढ़ रहा है इसी डायरेक्शन में, हालाँकि वो अलग-अलग ब्रांचेज में बढ़ता है, अभी हम उसको देख लेंगे, शॉर्टली मैं आपको बताऊँगा, लेकिन डिटेल में हम उसको बाद में समझेंगे। मैंने आज आपको बताया कि मानसून की उत्पत्ति कैसे होती है, उसके लिए तो तापमान, वायुदाब, जल और स्थल के गर्म होने का स्वभाव, और फिर उनसे होती हैं हवाओं की दिशाएँ निश्चित, उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर। तो ये उच्च से निम्न की ओर जैसे ही हवाएँ जाती हैं, मतलब यहाँ पर जो हाई एयर प्रेशर है इससे ये लो एयर प्रेशर की ओर जैसे ही हवाएँ जाती हैं तो मानसून की उत्पत्ति होती है, क्योंकि ये गर्म हवाएँ अपने साथ सागरों से नमी ग्रहण करती हुई जाती है और आगे बढ़ती है। अब आगे किस तरीके से बढ़ती है, तो, तो जो भारत का दक्षिणी भाग आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो भारत का ये दक्षिणी भाग, अगर हम इस पूरे मैप को यहाँ पर एक बार वापस देखें, अगर पूरे मैप को हम देखेंगे यहाँ पर, तो देखिए कैसे जो है ये आगे बढ़ता है, उसको एक शॉर्ट में आप समझ लेंगे। यहाँ जैसे ही आया तो ये दो ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है, एक तो बंगाल की खाड़ी में होकर जाता है और एक अरब सागर में होकर जाता है। लेकिन ये जो मुंबई का पश्चिमी तट है, ये वाला भाग जो है, ये मुंबई का जो पश्चिमी तट है ये ऊपर उठा हुआ है, तो इससे टकराकर 250 से 400 सेंटीमीटर तक बारिश यहाँ पर होती है। और ये ब्रांच फिर आगे बढ़ती है, इसकी एक शाखा चेन्नई की ओर जाती है इस तरफ, जो केवल 35 सेंटीमीटर वर्षा करती है। फिर एक शाखा इसकी मध्य भारत की ओर आगे जाती है। मैं केवल एक नॉर्मल स्ट्रक्चर बता रहा हूँ आज, हम डिटेल में डेट वाइज उसको पूरा समझेंगे। 1 जून को केरल में मानसून आता है, 1 जून की डेट है, वो 2 दिन आगे हो सकता है या 2 दिन पीछे, जो लानिनो और अल्नीनो धारा के प्रभाव के कारण होता है। इसके बाद 5 से 7 जून का जो टाइम है उसका, वो चेन्नई का है। 5 से 7 जून में चेन्नई पहुँचता है, लगभग 13 जून के आसपास वो कोलकाता पहुँचता है, और उसके बाद वो हिमालय की इन श्रेणियों से टकरा करके, क्योंकि अगर देखो हिमालय अगर यहाँ नहीं होता आरएस का क्वेश्चन है, अगर हिमालय हमारे उत्तर भारत में नहीं होता तो कैसी जलवायु होती हमारे उत्तर भारत की? तो बिल्कुल डिफरेंट होती। एक तो एक ही मानसून तो सीधा निकल जाता तो हमारे यहाँ बारिश नहीं होती, और दूसरा ये जब साइबेरिया से ठंडी हवाएं आती, जो एशिया का ऊपर भाग है साइबेरियाई भाग, वहाँ से जो ठंडी हवाएं आती हैं उनको ये रोक ही नहीं पाता। तो जो बर्फ़ आज हिमालय पर जमी हुई है वो बर्फ़ हमारे मध्य भारत तक जमी हुई होती। लेकिन अब आपको लग रहा होगा अच्छा होता सर बर्फ़ जमी होती तो, लेकिन उससे बहुत सारी आर्थिक क्रियाएं हमारी बाधित हो जाती, बहुत सारी जो प्रॉब्लम है उससे हमें होती। तो वो चले टॉपिक बाद का है। तो यहाँ ये जैसे ही मानसून टकराता है, यहाँ टकरा करके एक स्थान है चेरापूंजी और मौसिनराम, चेरापूंजी और मौसिनराम, ये दो स्थान है। पहले चेरापूंजी था जीके का आंसर, अब है मौसिनराम, क्योंकि मौसिनराम में अब चेरापूंजी से ज़्यादा बारिश जो है वो हो चुकी है, और वो लगभग कितनी बारिश हो चुकी है, लगभग 11 सेंटीमीटर के करीब जो है बारिश हो चुकी है। तो यहाँ अब मौसिनराम है, उसका आंसर अगर पूछा जाता है आपसे तो इसको और हम और डिटेल में आगे देखेंगे। इसकी एक ब्रांच अरुणाचल प्रदेश की ओर जाती है, एक ब्रांच यहाँ टकरा कर यहीं रह गई, घनघोर बारिश होती है जिससे चेरापूंजी में हर साल बाढ़ आती है, यही एक कारण है। और यहाँ पानी की पर्याप्त मात्रा में बारिश होती है। एक इसकी ब्रांच चली गई कहाँ, अरुणाचल प्रदेश, और एक ब्रांच इसकी बढ़ती है आगे फिर पश्चिमी राजस्थान की ओर, पश्चिमी भारत की ओर। लेकिन जैसे ही आगे बढ़ती है तो बीच में पहले बिहार पड़ेगा, वहाँ 250 से 400 सेंटी, 200 सेंटीमीटर तक बारिश होती है। तो आपने देखा है ना, अभी जैसे ही मानसून आएगा तो अभी आप प्रैक्टिकली न्यूज़ सुनेंगे जुलाई अगस्त में कि बिहार में बाढ़ आ गई। उसका रीज़न क्योंकि मानसून वहाँ सक्रिय ज़्यादा है। फिर और आगे बढ़ेगा, फिर एमपी आएगा, एमपी के बाद अरावली के पूर्वी भाग में हम लोग रहते हैं सवाई माधोपुर में, तो हमारे यहाँ जो बारिश होगी वो कम होते होते 70 से 100 सेंटीमीटर रह जाएगी। तो पर्याप्त बारिश होती है कृषि के लिए, इसलिए हम लोग इजी गोइंग कृषि कर पाते हैं। लेकिन अरावली का जो ये पश्चिमी भाग है ना, ये खाली रह जाता है, क्योंकि मानसून एक तो हल्का पड़ जाता है, अरावली को पार नहीं कर पाता, पार भी करता है तो जल की कमी रहती है, इसलिए यहाँ पर जो बारिश कम होती है, इससे भी कम हुई। और ये जो शाखा जाने वाली है ये भी क्या है, अरावली के समानांतर आगे निकल जाएगी, तो इससे भी यहाँ पर कोई बारिश नहीं होगी। तो यहाँ जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर ये लगभग सूखे वाली स्थिति में रह जाते हैं। तो इसको हम, मैं और वापस से मानसून तंत्र को कि कैसे ये पूरे भारत में फैलता है और वापस कब लौटता है, कब बारिश करता है, कहाँ कितनी करता है, इसको हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। आज आपको ये समझ में आ गया होगा कि मानसून की उत्पत्ति के लिए तापमान, वायुदाब, जल और स्थल का स्वभाव और हवाओं की दिशा, अगर ये हम अच्छे से समझते हैं तो मानसून के बारे में भी अच्छे से समझते हैं। और इसको फिर प्रैक्टिकली आप फॉलो करने की कोशिश करें। अभी जून जुलाई आने वाला है, आप उसको देखें कि क्या ऐसा हो रहा है। तो Geography सब्जेक्ट का ये एक टॉपिक ऐसा जिसको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं, तो आप उसे समझें। नेक्स्ट टॉपिक हम आगे की वीडियो में देखेंगे। Okay, thank you.